सो हेलो गाइज, मैं रवि वर्मा और आप देख रहे हैं onlyhealthyadvice। तो आज इस वीडियो में unwanted 72 tablet के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। क्या इस टैबलेट को हमेशा के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? अगर कोई महिलाएँ इस टैबलेट का इस्तेमाल कुछ लंबे समय के लिए कर लेती हैं तो उनमें किन समस्याओं को देखा गया है? इस टैबलेट का इस्तेमाल कब और किस समय सबसे बेहतर माना जाता है? किन बीमारियों के साथ में इस टैबलेट का इस्तेमाल न करने की सलाह दी जाती है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं, क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट भी काफ़ी गंभीर देखे गए हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हो सके तो इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन दूसरे लोगों तक पहुंच सके। unwanted 72 tablet में जिस एक्टिव इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है वो है लेवोनॉर्जेस्ट्रल। लेवोनॉर्जेस्ट्रल को आप सिंथेटिक प्रोजेस्ट्रॉन भी कह सकते हैं। ये एक हार्मोनल मेडिसिन होता है जो अनचाहे गर्भावस्था को रोकने में काम आता है। ये आपकी गर्भावस्था को एबॉर्ट नहीं करता है, बल्कि ये एग को फर्टिलाइज्ड ही नहीं होने देता है, जिसके कारण जाइगोट नहीं बनता है और वो फीटल में डेवलप नहीं हो पाता है। मोस्टली ये टैबलेट एग को फर्टिलाइजेशन से रोकता है, जिसके कारण आगे के प्रोसेस नहीं हो पाते हैं। अगर आप unwanted 72 tablet का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको इस टैबलेट का इस्तेमाल 72 आवर के अंदर करना पड़ेगा। आप जिस समय फिजिकल रिलेशन बनाते हैं उस समय से लेकर आपको 72 आवर काउंट करने होंगे, क्योंकि एक को फर्टिलाइज्ड होने में 72 आवर का समय लगता है। अगर आप इस टैबलेट का इस्तेमाल 72 आवर के बाद में करते हैं तो ऑलमोस्ट एक फर्टिलाइज्ड हो चुका होता है, और अगर उसके बाद आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं तो इसका कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलने जा रहा है और आप प्रेग्नेंट हो जाएंगे। अगर आप चेक करेंगे तो आपको प्रेगनेंसी शो होगी। अगर आपने 72 आवर के अंदर जितनी जल्दी आप इस टैबलेट को लेंगे उतना ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। यानी अगर आपने अनप्रोटेक्टेड संबंध बनाया है तो आपको उस समय से लेकर 3 दिनों का समय रहता है, उसके बीच में ही आपको unwanted 72 tablet यूज़ करने होंगे। इस टैबलेट का इस्तेमाल मुख्य रूप से ओरली करने की सलाह दी जाती है, पानी के साथ और कुछ खाने के बाद, क्योंकि अगर आप इसका इस्तेमाल खाली पेट में करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको गैस की प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आप कुछ खाना खाने के बाद इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं तो बेहतर होगा। unwanted 72 tablet के कुछ साइड इफेक्ट भी देखे गए हैं। मोस्टली सभी महिलाओं में इस टैबलेट का साइड इफेक्ट देखा गया है, इसलिए इसे सेफ कैटेगरी में नहीं रखा गया है। इस मेडिसिन को सेफ कैटेगरी में नहीं रखा गया है अनचाहे गर्भ को खत्म करने के लिए। अगर आपको किसी भी तरह का साइड इफेक्ट होता है तो नौजिया की समस्या हो सकती है, वोमिटिंग की समस्या हो सकती है, सर दर्द हो सकता है, सर में चक्कर आ सकते हैं, पेट दर्द की समस्या काफ़ी ज़्यादा देखी गई है और पेट में ऐंठन की समस्या देखी गई है।
स्तनों को कोमल होते हुए भी देखा गया। अगर आपको किसी भी तरह का साइड इफेक्ट होता है तो आपके स्तन काफ़ी कोमल हो जाएंगे। फ्लू की भी समस्या देखी गई है इस मेडिसिन के साइड इफेक्ट के कारण। ब्लीडिंग की भी समस्या देखी गई है। तो अगर आपको किसी भी तरह का साइड इफेक्ट होता है तो आप तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट करें। काफ़ी सारी महिलाओं का ये क्वेश्चन रहता है कि जब मैंने unwanted 72 का इस्तेमाल कर लिया है तब भी जब मैं टेस्ट करती हूँ तब रिजल्ट पॉजिटिव ही शो करता है। तो बिल्कुल रिजल्ट पॉजिटिव ही शो करेगा जब तक आपको पीरियड आ नहीं जाती है। कुछ समय में पीरियड काफ़ी जल्दी आ जाती है और कुछ समय में पीरियड आने में टाइम भी लगता है, या तो आपका जो टाइमिंग है पीरियड का उससे आगे भी चला जाता है या तो फिर काफ़ी पहले भी पीरियड आ जाता है। तो काफ़ी सारे महिलाओं का ये क्वेश्चन रहता है कि ये इस टैबलेट का इस्तेमाल रेगुलर तरीके से किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। तो मैंने पहले ही बताया ये सुरक्षित मेडिसिन नहीं माना गया है। अगर आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल निरंतर वे में करते हैं तो आपको काफ़ी गंभीर दुष्प्रभाव देखने को मिल सकता है, चाइल्ड बर्थ की प्रॉब्लम तक देखने को मिल सकता है। इसलिए इस टैबलेट का इस्तेमाल मोस्टली एक टैबलेट से दो टैबलेट करने की सलाह दी जाती है। अगर आप महीने में एक टैबलेट का इस्तेमाल कर रहे हैं, हर एक महीने आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, तब भी ये सजेशन नहीं दी जाएगी कि आप हर एक महीने इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। बेहतर होगा आप ऐसे गर्भ निरोधक का इस्तेमाल करें जो बिल्कुल भी सेफ हो, क्योंकि ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा दुष्प्रभाव दे सकता है आने वाले समय में आपको। अगर किसी महिला को लेवोनॉर्जेस्ट्रल से पहले से एलर्जी है, या तो फिर उन्हें स्तन कैंसर की समस्या है, या तो फिर ब्लीडिंग की समस्या है, काफ़ी ज़्यादा पहले से उन्हें ब्लीडिंग हो रही है, तब भी unwanted 72 न लेने की सलाह दी जाती है, क्योंकि अगर आप unwanted 72 इन बीमारियों के साथ में लेते हैं तो ये बीमारियां और भी ज़्यादा सीवियर रूप रूप ले सकती हैं। इसलिए अगर आपको स्तन कैंसर है या तो फिर ब्लीडिंग की समस्या है या तो फिर लेवोनॉर्जेस्ट्रल से पहले से एलर्जी है, तब unwanted 72 का इस्तेमाल न करें तो बेहतर होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करें, लाइक ज़रूर करें।